बहुत से नाटो फेंस को नहीं पता कि मादारा ने बिना इसके सुसानों के से यूज़ करा था क्योंकि बहुत से लोग कमेंट करके पुछते रहते हैं आखिर मादारा ने बिना इसके सुसानों के से यूज़ करा था तो आज की वीडियो में मैं explain करने आला हूँ आखिर मादारा ने बिना इसके सुसानों कैसे यूज़ करा था और जिनको पता है उनके लिए तो कभी बात ही नहीं बगर जिनको नहीं पता ये वीडियो उनके लिए है और वीडियो स्टाइट करने से पहले चैनल को सस्क्राइब करो यार आप लोग देख से क्तो कितने लोग बिना सस्क्राइब करें वीडियो देखते हैं तो आप लोगों ने देखा होगा 4th गेश नवी वोर के टाइम मादारा के पास ना ही शारिगन थी ना ही रिनेगान तो भी वो सुसानों को यूज कर सकता था तो आखरी ऐसा कैसे क्योंकि जब काबूटो ने रियनेमेशन जुसु को यूज कर मादारा को जिंदा करा था उसके पास उसकी दोनो आइस थी मगर जब उसको samsara heavenly life technique को यूज करा actually में alive करा गया तब उसकी दोनों ice destroy हो गई थी जो की natural था मगर अब caution ये उठता है मादारा उची आने बीना ice के सुसानो केसे यूज करा और बहुत लोग ये भी कहते कि सुसानो को यूज करने के लिए मांगे को शारिंगन को एक्टिव रहना चाहिए तो देखो एक बार user मांगे को शारिंगन को अनलोग कर लेता है तो उसकी सुसानो की ability भी अनलोग हो जाती है मगर ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर बार सुसानो को यूज करने के लिए या मांगे के और शारिंगन होना चाहिए यूजर ने एक बार मांगे के और शारिंगन को अनलोग करने के बाद सुसानों को यूज कर ले उसके बाद वो बिना मांगे के और शारिंगन के भी सुसानों को यूज कर सकता है और यहां तक की बिना इसके भी और यह चीज हमको एनेमे और मांगा में कईबा दिखाया भी है इटाची ने सुसानों को यूज करा था बिना शारिगन को एक्टिव करे और ऐसा करते हैं हमने इटाची को एक से ज़्यादा बाग करते देखा है जब इटाची और उची मरों से फाइट करा था उस टाइम भी और काबुटो के टाइम भी और जब मादर उची और फाइव कागैस के साथ फाइट कर रहा था और एक बार यूजर की दोनों आइस में मांगे कि और शारिगन अनलोक हो जाए उसके बार यूजर भले ही अंता हो एक आई हो या आईस ना भी हो तो भी वो सुसानों को यूज कर सकता है तो यार आप लोगों को आपके कोशन का आउंसर मिल गया होगा तो फटाक से वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करो और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में ततक के लिए बाई बाई